तो दोस्तो आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करेंगे जी टीवी के सीरियल कैसे मुझे तुम मिल गए में अमरूता का रॉल प्ले करने वाली एक्ट्रेस सुष्टी जहा के लाइफ स्टैल एन बायोग्राफी के बारे में साथ ही इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उनकी लाइफ से जुड़े कुछ ऐसे सीक्रेट्स के बारे में जो शाय भी आप जानते हो तो भीने वीडियो को स्किप करें बने रही हमारे साथ एंड तक उनका जनम 26 February 1986 को दरबंगा पेगु सुराई बिहार में हुआ और 2024 के अकोर्डिंग अभी वो 37 की है उनका रियल नेम सिष्टी जहाँ और निकनेम टीटू एंड चली और प्रोफेशन से वो एक एक्ट्रेस है इसके साथ ही उनकी फिजिकल अपिरंस की बात की जाए तो उनकी हाइट 165 सेंटीमेटर और 5,6 इंची और उनका वेट 55 केजी और फिगर मेजरमेंट 34, 26, 36 है इसके अलावा उनका आई कलर ब्लैक और हेर कलर भी ब्लैक है और रिलिजन से वो हिंदू और नेशनलिटी से इंडियन है इसके साथ ही उनकी फैमिली की बात की जाए तो उनकी फैमिली में उनके फादर, सिस्टर और ब्रादर है साथ ही उनकी एजुकेशन की बात करें तो उन्होंने अपनी स्कोलिंग Modern Indian School काट मांडू लक्षमन पब्लिक स्कोल डैली से करी फिर उसके बाद उन्होंने श्री वेंक पेश्ट वर कॉलेज में अडिमिशन लिया और वहां से बैचलर ओफ आर्ट इन इंगलिश में अपने ग्रैजुशन कम्प्लीट करी इसके अलावा उनके कैरी के बात करें तो उन्होंने टीवी इंडस्ट्री में अपने कैरी के शुरुआत 2007 में डिजनी इंडिया पर आने वाले सीरियल टीन ड्रामा धूम मचाली धूम से किया उन्होंने मालनी शर्मा का रोल प्ले किया एंड इसी साल उन्होंने टीवी सीरियल जिया जले में सुनेना कटोच का रॉल प्ले किया फिर उसके बाद उन्होंने 2009 में इमेजन टीवी के सीरियल सोर्या और सुहानी में राजकुमारी सुहानी का रॉल प्ले किया और उसी साल उन्होंने टीवी सिरियल जियोती में सुधा सर्मा का रोल प्ले किया इसके साथ ही उन्होंने 2010 में नचले वे विद स्रोज खान में as a contestant पाटिस्पेट किया लेकिन उन्हें actual fame 2011 में आने वाले सिरियल दिल से दी दूआ सोभागया बतिभाव से मिली जिसमें उन्होंने जानवी आइंसिया का रॉल प्ले किया इस सीरियल में उनकी एक्टिंग को लोगों ने काफी पसंद किया इस सीरियल से उन्हें काफी फेम मिली और लोग उन्हें जानने लगे और वो घर-घर में फेमस हो गई फिर उसके बाद उन्हें 2014 में GTV के पॉपलर सीरियल कुमकुम भाग्या में प्रग्या अरोडा का रोल प्ले किया जिससे उन्हें काफी सक्सेस मिली और काफी फेम मिली और सिस्टी जहा को लोग प्रग्या के नाम से जानने लगे एंड इस सीरियल में बेस्ट लीड एक्टरस का रोल प्ले करने के लिए उन्हें इंडियन टैली अवार्ड भी मिला है इसके अलावा उन्होंने और भी काफी सारे हीट सीरियल में काम किया है जैसे की बालिका वधू, रक्संबन, जमाई राजा, टस्ने इस, कुंडली भाग साथ ही आपको बता दे कि उन्होंने 2020 में स्टन्ट रियालिटी शोओ, खत्रों के खिलारी सीजन 12 में भी एज़र कंटेस्टिन पाइटिस्पेट किया था वो 10th प्लेस पर रही थी इसके अलावा उन्होंने जहलक दिखलाजा सीजन 10 में भी पाइटिस्पेट किया था और वो 4 प्लेस पर रही थी इसके साथ ही उन्होंने शोट फिलम में भी काम किया है वो शोट फिलम यू टर्न में दिखाई थी फिर उसके बाद वो 2023 में स्टार भारत के सीरियल स्वाग अरजितनेजा के साथ उनकी जोड़ी को काफी पसंद किया जा रहा है तो दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको स्रिष्टी जहां का कौन सा सीरत सबसे ज्यादा अच्छा लगता था उनके रिलेशनशिप स्टेटस की बात करें इंटरनेट अपर ये रियुमर है कि वह अरजितनेजा को डेट कर रही है साथ ही उनके हाउस की बात करें तो अपनी फैमली के साथ मुंबई महराष्ट्रा में रहती है इसके अलावा उनके कार क्लेक्शन की बात करें उनके पास एक हुंडाई इलाइट आई 20 है जिसकी कीमट 11 लैक तो अपने पर एपिसोड का 80,000 to 1 लैक रुपीज चार्ज करती है उनके नेट वर्थ की बात करें तो 2024 के कोडिंग उनकी नेट वर्थ 45 करोर रुपीज है तो दोस्तों स्रिष्टी जहां के लिए वीडियो को एक लाइक करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमार चैनल क वीडियो सब्सक्राइब करें थैंक्स वर वाचिक मैं वीडियो बापाई